बूर्णिंग ए स्टुडेंट, टूडे आइ विल टीच यू हिंदी बुक आप क्लास वन हम लोग पिछले पेज में पढ़े थी अंस्वार की मात्रा, ठीक है? अंस्वार की मात्रा से यहां पे कुछ एक्सरसाइस में, इस पेज में कुछ कोश्चन दिये गया है, ठीक है? तो आपको उसको कम्प्लीट करना है, फर्स कोश्चन है, मौकिक में पढ़ो, जंगल, डंक, बंधन, रंक, नंदन, संत, खंजर, ढंग, मंजन और जंग, आप इस पूरे सब्द को पढ़ेंगे और अपने हिंदी के नोटबुक में लिखेंगे, ठीक है? नेक्स कोशन लिखित में है, वर्णो को मिला कर सब्द बनाओ, बहुत जोर अंस्वार की मातरा जोर खा तो फंक हो गया, बहुत जोर अंस्वार की मातरा जोर दो जोर रह तो बंदर हो जाएगा, इसी तरह से संक हो जाएगा, लंगूर हो जाएगा, मंदिर हो जाएगा, ठ थर्ड कोशन में बिंदू को मिला कर चित्र पूरा करो और रंग भरो यहां पर जितने भी बिंदू दिये गए सब को आपको मिलाना है और इस चित्र को पूरा करना है तो देखिएगा पूरा करके कि कौन सा चित्र बना है ठीक है Next question number four में है इन सब्दों को सुद करके लिखो यहां पे संदुक और आनंद गल्दी लिखावा आपको इसको सही करना है सही करके यहां पे लिख देंगे यहां पे और यहां पे Question number five है इन रंगों को पहचान कर लिको यहां पे यह पीला है तो पीला लिखावा, यहां पे नीला है तो नीला लिखावा, यहां पे हडा है, लाल है और काला है, ठीक है, नेश कोश्चने 6 में पतंगों में अपनी पसंद का रंग बरो, यहां पे तीन पतंग दिये गए, इस तीनों पतंग में आपको जो कलर अच् अन्सवार की मात्रा लगाना आए तो रंग हो गया संकर सकर तो संकर हो जाएका तालाप् सभा अन्सवार की मात्र इमतर सी मजू है तो मगल में हो जाएगा मौप मंदीर मज still हो जाएगा मोप पो जर्ड़ा है दो जंड्र पाधि Means को क कॉप्टिक करें की